हेलो दोस्तों, तो Ant-Man and the Wasp Quantumania का ट्रेलर टू रिलीज हो चुका है, जिसे देखकर नो वे होम लेवल की एक्साइटमेंट बन जाती है। और बने भी क्यों ना, क्योंकि ये फेज फाइव की फर्स्ट मूवी और मल्टीवर्स सागा की बिगिनिंग इसी से होनी है। इस ट्रेलर में हमें केंग का लुक और क्लियर इंटेंशंस देखने को मिले और उड़ती हुई बाल्टी मोडोक देखने को मिल रही है। पर आप मानो या न मानो, पर स्कॉट लैंग जा चुका है। वेल अब जल्दी से शुरू करते हैं। केंग स्कॉट की हेल्प लेना चाहता है, अब उसे क्या हेल्प चाहिए स्कॉट की, उस पर आगे बात करेंगे। वेल केंग स्कॉट की हेल्प के बदले उसकी फैमिली को इस क्वांटम रेल में जीने के लिए टाइम देगा और तो और वो स्कॉट को वो सब कुछ दे सकता है जो भी स्कॉट ने खोया है। जैसा कि ब्लिप के टाइम पर जब स्कॉट डस्ट बन गया था तो केसी के साथ टाइम स्पेंड नहीं कर पाया था। पर स्कॉट इतना डम्ब कैसे हो सकता है? अब तो उसके पास उसकी बेटी केसी, एक न्यू वाइफ और सास ससुर, एक कंप्लीट फैमिली है। उसके बाद भी ये केंग का ऑफर एक्सेप्ट कैसे कर लेता है? Then Janet Scott से कहती है कि केंग पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। Then फिर केंग के प्रपोजल को एक्सेप्ट क्यों करते हैं ये लोग? स्कॉट जब ब्लिप के टाइम डस्ट बना था तब केसी का पालन पोषण सही से नहीं हो पाया और वो भी आज स्कॉट की तरह एक चोर बन चुकी है और बस अभी अभी जेल से रिलीज हुई है। वेल पॉसिबल रीजन तो यही है कि सभी की स्टोरी सेम है, सभी ने टाइम वेस्ट किया था और अपनी फैमिली पर ध्यान नहीं दिया। जेनेट पच्चीस इयर्स तक क्वांटम रेल में रही। हैंक पिम उसने अपनी बीवी के गम में अपनी बेटी पर कभी ध्यान नहीं दिया और वास्प माँ और बाप दोनों का दर्जा ढंग से नहीं मिला। और रही बात स्कॉट और केसी की कि फादर और डॉटर ने एक दूसरे के लिए टाइम स्पेंड नहीं किया था। वेल इन चारों की स्टोरी सेम है। फिर हमें ant-man की कॉन्शियसनेस अलग होती हुई दिखाई देती है। अब ये टाइम ट्रेवल का इफेक्ट है या फिर किसी डिवाइस की हेल्प से डिफरेंट बॉडीज में अपनी कॉन्शियसनेस डाल सकते हो। वेल यह चीज बिल्कुल सेम लगती है जब डॉक्टर स्ट्रेंज मूवी में स्ट्रेंज मल्टीवर्सल ट्रेवल करता है तब उसकी बॉडी में से भी अलग अलग चीजें बाहर निकलने लगती है। ये बिल्कुल वैसा ही लगता है। अब पता नहीं केंग ने इसे कैसे मास्टर कर लिया, अपनी ही कॉन्शियसनेस को डिफरेंट बॉडीज में डिवाइड कर देना और इससे एक आर्मी तैयार कर लेना। वेल इस फैमिली में चारों की कंडीशन सेम ही है, तो ये लोग स्कॉट पर भरोसा करके केंग के प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेते हैं। फिर हमें एक ही फ्रेम में ये सभी लोग नजर आते हैं जहाँ पर उड़ती हुई बाल्टी मोडो का ह्यूमन फेस देखने को मिलता है, जो कि मानो या न मानो ant-man मूवी में दिखा येलो जैकेट है, जो कि उस मूवी के एंडिंग में क्वांटम रेल में चला जाता है और क्वांटम रेल में आने के बाद ये केंग को मिल गया। वेल अब ये ह्यूमन तो नहीं लग रहा, तो केंग ने इसे एक उड़ती हुई बाल्टी बना दिया। फिर एक फ्रेम में स्कॉट किसी चीज के लिए नीचे जा रहा है। अब वो क्या हो सकता है? क्या सेलेस्टियल की बॉडी हो सकती है वहाँ? I don't know. Well then अगले सीन में हमें टेक्नोलॉजी दिखाई जाती है जो कि दिखने में तो इटर्नल्स या सेलेस्टियल की टेक्नोलॉजी लगती है। Then next frame में हमें रियलिटी सेटर होती दिख रही है जहाँ पर प्यारी सी केसी लैंग देखने को मिलती है। उसके बाद हमें केंग की आर्मी देखने को मिलती है, जिस फ्रेम का पूरा लुक पूरी स्टार वॉर्स की वाइब दे रहा है। फिर वही अपनी कॉन्शियसनेस को डिफरेंट बॉडीज में डिवाइड कर देना। स्कॉट अपनी आर्मी बनाकर ले जा रहा है केंग से लड़ने के लिए, जिसमें जायंट मैन को तो ऐसे ही वेपराइज कर दिया।
वास्प स्कॉट को बचाने के लिए आई है। इसने भी अपनी कॉन्शियसनेस से वास्प की आर्मी तैयार की है। इसके बाद मोडोक एक्शन में है। Then फिर से ये जो डिक वाला सीन देखने को मिल रहा है ये भी ant-man की आर्मी है जिसे पता नहीं कैसे केंग कंट्रोल कर रहा है। इसके बाद जितने भी सीन है जिसमें हमें केंग, स्कॉट और मोडोक एक्शन में देखने को मिलते हैं। वेल यूं तो केंग स्कॉट को कई बार ब्लास्ट कर चुका है। वेल स्कॉट केंग पर भरोसा कर लेता है और उसके प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेता है, जिसमें केंग अपना काम निकलवाने के बाद स्कॉट की अब बजाने वाला है। उसके बाद भी वो स्कॉट से पूछता है you really thought you could win. Then Scott कहता है मैं बस तुम्हें नहीं जीतने दूंगा। और ये सुनने के बाद केंग की सटक जाती है, स्कॉट का हेलमेट ही तोड़ देता है। ये टूटा हुआ हेलमेट काफी बर्निंग लग रहा है, जैसे स्कॉट की गर्दन ही तोड़ दी गई हो। वेल अब ओवरऑल बात करें ट्रेलर की, वेल स्कॉट के पास अपनी फैमिली है, उसके बाद भी ये केंग का ऑफर एक्सेप्ट क्यों करता है? एक तो वैसे भी इसके बस का है नहीं केंग को बीट करना, ऊपर से उससे पंगा लिए जा रहा है। वेल अब बात करें कि केंग को स्कॉट की हेल्प क्यों चाहिए, हो सकता है कि केंग भी इस क्वांटम रियल में फंसा हुआ है और वो भी यहाँ से निकलना चाहता हो, या फिर हो सकता है इटर्नल्स या फिर सेलेस्टियल की टेक्नोलॉजी चाहिए जिससे वो अपने लिए एक सेलेस्टियल आर्मर बना सके या फिर इटर्नल्स को अपने फायदे के लिए यूज कर सके। हो सकता है कि केंग को एक्चुअली डॉक्टर डूम का डर हो या फिर ये डॉक्टर डूम की कोई टेक्नोलॉजी चोरी करवाना चाहता है स्कॉट से, ऐसा हो सकता है क्योंकि डॉक्टर डूम को अभी तक इंट्रोड्यूस नहीं किया गया है, केंग को इंट्रोड्यूस किया गया है जो कि मल्टीवर्सल लेवल पर पावरफुल है। तो फिर यहाँ पर बस कैजुअल गेज किया जा सकता है कि डॉक्टर डूम किस लेवल पर होगा, या फिर हो सकता है कि केंग को किसी अपने ही पावरफुल वेरिएंट से कोई टेक्नोलॉजी चोरी करवानी हो। वेल, यहाँ पर बस अभी थ्योरीज लगाई जा सकती हैं। ओवरऑल बात करें ट्रेलर की तो ये बिगिनिंग से लेकर एंडिंग तक काफ़ी सीरियस था और ट्रेलर वन को देखकर तो लगा था, बट अब ट्रेलर टू देखने के बाद लगता नहीं कि केसी लैंग के अलावा कोई भी जिंदा बचेगा। वेल, ये फेज फाइव की मोस्ट एंटिसिपेटेड मूवी होने वाली है। इस मूवी में दिखने वाले केंग को भी लाइटली मत लेना क्योंकि जेनेट कह रही है वो टाइम को रीराइट कर सकता है और रियलिटी को सेटर कर सकता है। जेनेट की बात सुनने के बाद ऐसा ही लगता है कि ये केंग को काफी अच्छे से जानती है और उसके लिए इसने काम भी किया है। अगर ऐसा है तो ये फिर केंग के प्रपोजल को एक्सेप्ट कैसे कर सकती है? वेल ये तो मूवी में देखने पर ही पता चलेगा। वेल इस मूवी के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट तो इसलिए है कि इसमें फैंटास्टिक फोर और डॉक्टर डूम को टीज किया जाएगा और इस मूवी में हमें किस लेवल का केंग देखने को मिलेगा। वेल यह था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं फिर किसी एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप मेरे चैनल पर विजिट करके कुछ प्रीवियस वीडियोस को जरूर चेकआउट करें।
Messing with my head again. You had your heart set on me. But these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me.